हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। दोस्तों, भारत में विशेष रूप से Hindu संस्कृति में तिलक लगाने की परंपरा प्राचीन काल से चली आ रही है। किसी भी आध्यात्मिक कार्य को प्रारंभ करने से पहले तिलक लगाना बहुत ही शुभ माना जाता है। मान्यता है कि भ्रगुटी पर यानी माथे के मध्य भाग में तिलक लगाने से एकाग्रता, संयम, आत्मशक्ति में वृद्धि होती है। लेकिन तिलक के भी कई प्रकार होते हैं। वैज्ञानिक तर्क ये है कि दोनों आंखों के बीच में आज्ञा चक्र होता है। इस चक्र पर तिलक लगाने से एकाग्रता में वृद्धि होती है। साथ ही अंगूठे या उंगली से इस जगह पर जब दबाव पड़ता है तब माथे तक जाने वाली नसों में रक्त संचार का प्रवाह समान रहता है। Hindu धर्म में विशेष रूप से कुमकुम, चंदन, हल्दी, भस्म या माटी का तिलक लगाया जाता है। तिलक का वास्तविक अर्थ पूजा के समय माथे पर लगाए जाने वाला शुभ चिन्ह होता है। शास्त्रों के अनुसार जो द्विज यानी ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य तिलक नहीं लगाते हैं उन्हें कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में आज हम जानेंगे कि तिलक कितने प्रकार के होते हैं और क्या है इनका महत्व। तो इसकी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए जानते हैं दोस्तों, तिलक कितने प्रकार के होते हैं। Hindu धर्म में तिलक लगाने के कई प्रकार हैं। तिलक का प्रकार पंथ और संप्रदाय के अनुसार है। अगर पंथ अलग है, संप्रदाय अलग है तो तिलक भी अलग होता है। यानी हर पंथ और संप्रदाय का अलग अलग तिलक होता है। sanatandharm में मुख्य रूप से शैव, शाक्त, वैष्णव और अन्य प्रमुख संप्रदाय हैं जो तिलक लगाते हैं। शैव संप्रदाय के लोग ललाट पर चंदन की आड़ी रेखा या त्रिपुंड लगाते हैं। वहीं शाक्त संप्रदाय के लोग सिंदूर से तिलक लगाते हैं। इसे उग्रता का प्रतीक भी माना जाता है, जिससे साधक की शक्ति व तेज में वृद्धि होती है। वैष्णव संप्रदाय में चौसठ प्रकार से तिलक लगाया जाता है। इनमें से प्रमुख तिलक श्री तिलक है। इसमें चंदन के तिलक के बीच कुमकुम या हल्दी की खड़ी रेखा बनती है। जो धर्म श्री कृष्ण को मानते हैं वो श्याम श्री तिलक लगाते हैं। इसमें चंदन के बीच काले रंग की मोटी रेखा होती है। इसके साथ साथ विष्णु स्वामी तिलक और रामानंद तिलक भी प्रमुख रूप से लगाया जाता है। विष्णु स्वामी तिलक दो चौड़ी खड़ी रेखाओं से बनता है। यह तिलक दोनों भौहों के बीच तक लगाया जाता है। वहीं रामानंद तिलक धारण करते समय विष्णु स्वामी तिलक के बीच में कुमकुम की खड़ी रेखा खींच दी जाती है। इसके साथ साथ गणपत्य, तांत्रिक, कापालिक इत्यादि भी तिलक होते हैं जो विभिन्न साधु संतों और सन्यासियों के द्वारा लगाए जाते हैं। दोस्तों, अब हम महादेव के तिलक त्रिपुंड के बारे में विस्तार से जानते हैं। भगवान शिव के मस्तक पर और शिवलिंग पर सफेद चंदन या भस्म से लगाई गई तीन आड़ी रेखाएं त्रिपुंड कहलाती हैं। ये भगवान शिव के श्रृंगार का हिस्सा है। शैव परंपरा में शैव सन्यासी ललाट पर चंदन या भस्म से तीन आड़ी रेखाएं त्रिपुंड बनाते हैं। बीच की तीन उंगलियों से भस्म लेकर भक्तिपूर्वक ललाट में त्रिपुंड लगाना चाहिए।
ललाट से लेकर नेत्र पर्यंत और मस्तक से लेकर भौहों तक त्रिपुंड लगाया जाता है। त्रिपुंड की तीनों रेखाओं में प्रत्येक के नौ नौ देवता हैं जो सभी अंगों में स्थित हैं। त्रिपुंड की पहली रेखा में गार्हपत्य अग्नि, प्रणव का प्रथम अक्षर आकार, रजोगुण, पृथ्वी, धर्म, क्रिया शक्ति, ऋग्वेद, प्रातःकालीन हवन और महादेव, ये त्रिपुंड की प्रथम रेखा के नौ देवता हैं। दूसरी रेखा में दक्षिणाग्नि, प्रणव का दूसरा अक्षर उकार, सत्वगुण, आकाश, अंतरात्मा, इच्छा शक्ति, यजुर्वेद, मध्याह्न के हवन और महेश्वर, ये दूसरी रेखा के नौ देवता हैं। तीसरी रेखा में आहवनीय अग्नि, प्रणव का तीसरा अक्षर मकार, तमोगुण, स्वर्गलोक, परमात्मा, ज्ञान शक्ति, सामवेद, तीसरे हवन और शिव, ये तीसरी रेखा के नौ देवता हैं। त्रिपुंड शरीर के बत्तीस, सोलह, आठ या पाँच स्थानों पर लगाया जाता है। अब जानते हैं त्रिपुंड लगाने के बत्तीस स्थान कौन कौन से हैं। ये हैं मस्तक, ललाट, दोनों कान, दोनों नेत्र, दोनों नाक, मुख, कंठ, दोनों हाथ, दोनों कोहनी, दोनों कलाई, हृदय, दोनों पार्श्वभाग, नाभि, दोनों अंडकोश, दोनों उरु, दोनों गुल्फ, दोनों घुटने, दोनों पिंडली और दोनों पैर। अब जानते हैं त्रिपुंड लगाने के सोलह स्थान कौन से हैं। सोलह स्थान हैं मस्तक, ललाट, कंठ, दोनों कंधे, दोनों भुजाएं, दोनों कोहनी, दोनों कलाइयाँ, हृदय, नाभि, दोनों पसलियाँ तथा पृष्ठभाग में। अब जानते हैं त्रिपुंड लगाने के आठ स्थान कौन से हैं। गुह्य स्थान, ललाट, दोनों कान, दोनों कंधे, हृदय और नाभि। त्रिपुंड लगाने के पांच स्थान कौन से हैं? ये पांच स्थान हैं मस्तक, दोनों भुजाएं, हृदय और नाभि। इन संपूर्ण अंगों में स्थान देवता बताए गए हैं, उनका नाम लेकर ही त्रिपुंड धारण करना चाहिए। त्रिपुंड धारण करने का क्या फल बताया गया है? इस प्रकार जो भी कोई मनुष्य भस्म का त्रिपुंड धारण करता है वह छोटे बड़े सभी पापों से मुक्त होकर परम पवित्र हो जाता है। उसे सब तीर्थों में स्नान का फल मिलता है। त्रिपुंड भोग और मोक्ष को देने वाला है। यह सभी रुद्र मंत्रों को जपने का अधिकारी होता है। वह सब भोगों को भोगता है और मृत्यु के बाद शिव सायुज्य मुक्ति प्राप्त करता है। उसे पुनर्जन्म नहीं लेना पड़ता। अब दोस्तों जानते हैं कि गौरी शंकर तिलक क्या होता है। कुछ शिव भक्त शिव जी का त्रिपुंड लगाकर उसके बीच में माता गौरी के लिए रोली का बिंदु लगाते हैं। इसे वे गौरी शंकर का स्वरूप मानते हैं। गौरी शंकर के उपासकों में भी कोई पहले बिंदु लगाकर फिर त्रिपुंड लगाता है, तो कुछ पहले त्रिपुंड लगाकर फिर उस पर बिंदु लगाते हैं। जो केवल भगवती के उपासक होते हैं वे केवल लाल बिंदु का ही तिलक लगाते हैं। दोस्तों अब जानते हैं कि हमें किन किन चीज़ों से तिलक लगाना चाहिए। Hindu धर्म में विशेष रूप से चार चीज़ों से तिलक लगाया जाता है। इसमें शामिल है कुमकुम, केसर, चंदन और भस्म।
कुमकुम, हल्दी, चूना इत्यादि मिलाकर के बनता है। इसे लगाने से आज्ञा चक्र की शुद्धि होती है और ज्ञान की भी प्राप्ति होती है। केसर का तिलक लगाने से मस्तिष्क को शीतलता प्राप्त होती है। वहीं चंदन का तिलक दिमाग को शीतलता प्रदान करता है और मानसिक शांति भी बनाए रखता है। इसके साथ ही भस्म का तिलक लगाने से मस्तिष्क में विषाणुओं से मुक्ति मिलती है। अगर हम भस्म का तिलक लगाते हैं तो हमारा मस्तिष्क विषाणुओं से मुक्त रहता है और सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह निरंतर बनता रहता है। तिलक लगाने के लिए उंगलियों का क्या महत्व होता है? तिलक लगाने के लिए भी कुछ नियमों का वर्णन शास्त्रों में किया गया है, जिनका अपना अपना महत्व होता है। इसमें प्रत्येक उंगली से तिलक लगाना भी शामिल होता है। जो व्यक्ति मोक्ष की इच्छा रखते हैं उन्हें अंगूठे से तिलक लगाना चाहिए। धनवान बनने की इच्छा रखने वाले लोग मध्यमा उंगली से तिलक लगाएं। सुख शांति की प्राप्ति के लिए अनामिका उंगली का प्रयोग करना चाहिए। देवताओं को मध्यमा उंगली से तिलक लगाना चाहिए। इसके साथ ही शत्रु के नाश के लिए या उन पर विजय पाने के लिए तर्जनी उंगली से ललाट पर तिलक लगाना चाहिए। मान्यता है कि ऐसा करने से व्यक्ति को विशेष लाभ मिलता है और जीवन में सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी तिलक के विषय में कि तिलक कितने प्रकार का होता है, उनका क्या महत्व है और उसे हम कैसे लगाते हैं। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।